आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छोटे बच्चे के बालों को घना कैसे करें, बालों को बढ़ाए कैसे और उसकी देखभाल कैसे करें। ऐसे तो हर बच्चा प्यारा होता है, लेकिन कई बार घने बाल वाले बच्चे आकर्षक का केंद्र बन जाते हैं। हालाँकि सभी बच्चों के बाल एक जैसे नहीं होते, कुछ के पतले होते हैं, कुछ के घुंघरीले होते हैं और कुछ के घने होते हैं। वहीं कुछ बच्चों के जन्म के दौरान बिना बाल वाले भी पैदा होते हैं। ये सारी ही स्थितियाँ सामान्य हैं, लेकिन फिर भी कई बार माता-पिता बच्चों के पतले बाल की वजह से चिंतित होते हैं। ऐसे में ये वीडियो आपके काफ़ी काम आने वाली है। यहाँ छोटे बच्चों के बाल को बढ़ाने के उपाय के बारे में मैं आपको कुछ बताने वाली हूँ, तो इन उपायों को जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर हमारी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। यहाँ जो हम आपको बताने वाले हैं वो छः माह से ऊपर के बड़े बच्चे के लिए है। छः माह से छोटे बच्चे का इस्तेमाल इसके ऊपर बिल्कुल भी ना करें। साथ ही यहाँ पर बताए गए उपायों को बाल या स्कैल्प से जुड़ी किसी भी गंभीर समस्या का इलाज न समझें। ये सिर्फ और सिर्फ बच्चे के बाल बढ़ाने का एक आसान सा तरीका है। पहला है आहार में बायोटीन का इस्तेमाल करें। बायोटीन मतलब विटामिन बी सेवन। छोटे बच्चों के बाल बढ़ाने के उपाय में पहली जानकारी बायोटीन से जुड़ी होती है, क्योंकि बायोटीन बी सेवन या विटामिन एच की कमी के कारण बाल झड़ने की समस्या हो सकती है। दरअसल खून में बायोटीन की कमी से बालों के पतले होने की समस्या हो सकती है। इस आधार पर कह सकते हैं कि छोटे बच्चों के बाल बढ़ाने के उपाय में उनके आहार में बायोटीन युक्त खाद्य पदार्थ को शामिल करना जरूरी है। इसके लिए आप बच्चे को अनाज, चॉकलेट, अंडे की जर्दी, फलियां, दूध और सूखे मेवे खिला सकते हैं। ध्यान रखें कि अगर बच्चे को बायोटीन युक्त किसी भी खाद्य पदार्थ से एलर्जी है तो इसका सेवन कराने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दूसरा है पोषक तत्वों की कमी दूर करें। इसके लिए आप सेलेनियम, जिंक, विटामिन ए और विटामिन डी जैसे पोषक तत्वों की कमी मुख्य मानी जाती है, इसे पहले उससे दूर करना पड़ेगा। जिंक और सेलेनियम की कमी बच्चों में बालों की जुड़ी समस्या का कारण हो सकती है। एक अध्ययन के अनुसार फार्मूला मिल्क पीने वाले बच्चे में जिंक की कमी हो सकती है, जिसकी वजह से बच्चे में गंजापन का कारण भी हो सकता है। इसलिए उसके आहार में जिंक युक्त खाद्य पदार्थ को शामिल करें। इसके अलावा सेलेनियम के सेवन से भी बच्चों में सफ़ेद बाल की समस्या को दूर किया जा सकता है। ऐसे में छोटे बच्चों के बाल बढ़ने के उपाय में सेलेनियम और जिंक युक्त खाद्य पदार्थ शामिल करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए सब्जी, नट्स, मांस और मछली बच्चे के आहार में शामिल करें। लेकिन एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि बच्चे की उम्र क्या है, तभी उसके हिसाब से ही उसके खाने में आपको मांस मछली शामिल करना है या फिर नहीं, इस बात का ध्यान रखना ज़रूरी है।
बच्चे के खाद्य पदार्थ में विटामिन ए को ज़रूर शामिल करें। ज़रूरी फैटी एसिड और विटामिन ए त्वचा के साथ साथ बालों के निर्माण और रख रखाव में भी मदद करता है। इसके लिए बच्चे के आहार में अंडा, मांस, पीले और गहरे रंग की सब्जियाँ, फल जैसे पालक, शकरकंद, खुबानी, खरबूज, पीच शामिल ज़रूर करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके काफ़ी काम आई होगी। काम आई हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।